हेलो, नमस्ते, जय श्री कृष्णा। आज मैंने इस तरह से, इस तरह की प्रिंट का जो पटोला टाइप प्रिंट रहती है उसका कपड़ा मैंने लिया है 18 बाय 12.5 इंच का कपड़ा लिया है और उसे मैंने क्विल्ट करके रेडी कर लिया है। ऐसे हमें दो पार्ट लेने हैं, क्विल्टेड पार्ट लेने हैं हम दो। और अब हमें क्या करना है तो एक पार्ट के ऊपर हमें साइड में इस तरह से 5.5 बाय 4.5 इंच का मार्किंग करना है। नीचे की साइड में 5.5 और ऊपर से 4.5 और फिर ऊपर से जो हमने मार्किंग किया है वहाँ से इस तरह से हमें राउंड शेप दे देना है। अब सामने की साइड भी हमें इसी तरह three inch by ten inch, ये देखिए ऊपर से थ्री और फिर टेन इंच जितना मार्किंग करना है और उसे भी हमें इस तरह से राउंड शेप दे देना है हल्का सा नीचे की साइड तरफ। ये देखिए इस तरह से। अगर आपको मेज़रमेंट में प्रॉब्लम होती है तो आप खुद अपना मेज़रमेंट ब्लाउज़ का भी ले सकते हैं, कोई भी ब्लाउज़ ले और उसे इस तरह से इसके ऊपर सेट कर ले और फिर ऊपर का जो आर्म होल सब रहता है उसी के मेज़रमेंट के हिसाब से वन वन इंच जितना एक्स्ट्रा रख के आप इसे कट कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से अब हमारा कट हो चुका है। अब इसी तरह हमें दूसरे पार्ट को कट करना है, लेकिन ध्यान रखना है कि दोनों पार्ट इस तरह से एक दूसरे से उल्टे हो, मतलब दोनों प्रिंट ऊपर नीचे हो, सेम प्रिंट एक ही साइड रहेगा तो एक ही साइड का पार्ट कट होगा। और अब हमें यहाँ पे एक बेल्ट को कट कर लेना है एट बाय ट्वेंटी इंच का और उसे हमें इस तरह से जो गले के साइड का पार्ट रहता है हमें वहाँ से लेके इस तरह से हमें इसे अटैच कर लेना है। अगर आप पाइपिंग लगाना चाहते हैं तो आप इस तरह से अटैच करें, अगर आपको पाइपिंग नहीं लगाना है तो आप अंदर की साइड से इसे अटैच कर दीजिए। इस तरह से हमें दोनों पार्ट को अटैच कर लेना है। ये देखिए इस तरह से हमारा अटैच हो चुका है दोनों पार्ट। अब उसके बाद हमें एक और nine by seven point five inch का पार्ट लेना है, क्विल्टेड पीस लिया है हमने यहाँ पे भी, और उसे हमें ऊपर की साइड से राउंड शेप दे देना है। इस तरह से हमें इसे मार्क कर लिया और फिर वहाँ से हमें कट कर लेना है। यहाँ पे मैंने प्रिंटेड कपड़ा लिया है, दोनों पार्ट है जो बेल्ट की और मेन पार्ट वो दोनों मैंने प्रिंटेड लिए हैं। अगर आप कोई भी प्लेन कपड़ा लेना चाहते हैं तो आप प्लेन भी ले सकते हैं और उसके अंदर पेज अटैच करके इससे और भी प्यारा और बहुत ब्यूटीफुल भी बना सकते हैं। अब हमें यहाँ पे इसके साथ जिप को अटैच कर लेना है। ये देखिए अब जो पॉकेट बनाया हमने उसे यहाँ पे हमारा पार्ट है जो उसे उसके साथ इस तरह से रख के हमें अटैच कर लेना है पूरे राउंड में। ये देखिए दोनों साइड से, ये देखिए हमारा पॉकेट अटैच हो चुका है। उसके बाद हमें क्या करना है तो एक और बेल्ट लेना है।
Seven by forty four inch का। यहाँ पे मेरा मेज़रमेंट फोर्टी इंच होता है, लेकिन मैंने फोर इंच एक्स्ट्रा लिया है। अगर कम पड़े तो उसे एक्स्ट्रा हो जो उसे हम अटैच कर सकते हैं, अगर कम नहीं होगा एक्स्ट्रा है, इसीलिए आप एक्स्ट्रा उसे कट कर सकते हैं। और उसके साथ अब हमें ज़िप को भी अटैच कर लेना है। अब ये देखिए हमारा जो ज़िप वाला पार्ट, जो बेल्ट हमारा हमने रेडी किया है, उसे यहाँ पे ऊपर की साइड से इस तरह से अटैच करते जाना है। लेकिन हमें जो ये बेल्ट अटैच किया है उसे दोनों बेल्ट को मिला के अंदर की साइड से स्टिच करना है ये। और अब जो जिप वाला पार्ट है ऊपर, उसे हमें ऊपर की साइड से स्टिच करते जाएंगे और उसके अंदर रनर को भी इंसर्ट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें ज़िप को इसके ऊपर अटैच करते जाना है। ये देखिए हमारा ज़िप अटैच हो चुका है। अब हमें जो ये पार्ट है हमारा बेल्ट, उसे अटैच कर लेना है एक दूसरे के साथ और फिर नीचे की साइड हमें अटैच करते जाना है। तो ये देखिए हमारा दोनों पार्ट एक बेल्ट से अटैच हो चुके हैं। अब हमें यहाँ पे पाइपिंग को कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने कॉन्ट्रास्ट कलर की पाइपिंग ली है, अगर आप कोई भी कलर की चाहे तो उसे ले सकते हैं अपने हिसाब से। और इस तरह से इसे अटैच कर लीजिए। फर्स्ट एक पट्टी को अटैच किए, फिर उसके बाद उसे फोल्ड कर दीजिए और इसके ऊपर फोल्ड करने के बाद हमें स्टिच करते जाना। तो दोनों हमारा एक साइड रेडी है, बिल्कुल इसी तरह हमें दूसरी साइड भी रेडी कर लेना है अटैच करके। तो ये देखिए हमारा बहुत ही प्यारा सा blouse organiser बन के रेडी है, ब्लाउज़ कवर। तो आप इसके अंदर बहुत ही सारे ब्लाउज़ ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं। बहुत प्यारा बना है, जिसका प्रिंट है मुझे बहुत ही पसंद था तो मैंने इसे बनाया है। आप कोई भी कपड़ा ले सकते हैं। ये देखिए इसके अंदर आराम से 20 से 25 ब्लाउज़ ऑर्गेनाइज हो सकते हैं। आपका बेल्ट अगर आप छोटा रखेंगे तो इससे छोटा होगा, बेल्ट थोड़ा बड़ा कर देंगे तो आपका इससे भी बड़ा होगा। लेकिन ये बहुत ही अच्छा और यही बढ़िया साइज़ है। तो आपको हमारा Video कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और SCRIBE करना ना भूलें। Bye bye.